नमस्कार, आप देख रहे हो Uttar Pradesh Times में आपके साथ अदिति शर्मा। बदलाव की यात्रा में बदलते उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में क्या कुछ हुआ, आइए देखते हैं। अब जनवरी 2025 तक चलेंगी ये ट्रेनें। रेल प्रशासन ने यात्रियों की सुविधाओं को देखते हुए एक बड़ा फैसला लिया है। प्रशासन ने दशहरा, दीपावली और छठ पूजा को देखते हुए कानपुर सेंट्रल होकर चलने वाली अहमदाबाद पटना एक्सप्रेस समेत 14 ट्रेनों के चलाने की तिथियों में विस्तार करने का फैसला किया। ये ट्रेनें अब जनवरी 2025 तक तय तिथियों में पूर्व की तरह चलेंगी। आईआरसीटीसी ने शुरू की ऑटो पे सर्विस, महज दो घंटे में यात्रियों को मिलेगा रिफंड। रेल यात्रा करने के लिए ऑनलाइन टिकट की बुकिंग में आने वाली परेशानी से अब लोगों को राहत मिलेगी। IRCTC नेक्स्ट जेनरेशन ई-टिकटिंग सिस्टम को आसान बनाएगा। मार्च 2025 तक नेक्स्ट जनरेशन ई-टिकटिंग प्लेटफॉर्म का नया वर्जन आएगा। इस वर्जन के आने से रेलवे की तत्काल टिकट बुकिंग में यात्रियों को परेशानी नहीं होगी। इसी के साथ टिकट बुक की स्पीड कई गुना बढ़ेगी। इसी सुविधा के साथ रेलवे से टिकट कैंसिल कराने पर रुपए का रिफंड महज दो घंटे में वापस होगा। आईआरसीटीसी ने दावा किया है कि बानवे प्रतिशत लोगों को इस सुविधा से मात्र दो घंटे के भीतर रिफंड अभी भी मिल रहा है। असिस्टेंट मैनेजर भर्ती परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी। National Bank for Agriculture and Rural Development ने असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए के पदों के लिए भर्ती परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। इस परीक्षा का आयोजन 1 सितंबर 2024 को किया जाएगा। जितने उम्मीदवारों ने इस परीक्षा के लिए आवेदन किया था, वे अपना एडमिट कार्ड आधिकारिक वेबसाइट nabard.org से डाउनलोड कर सकते हैं। IMS BHU के एक सौ इकहत्तर नए डॉक्टरों की तैनाती से मरीजों को मिलेगी राहत। चिकित्सा विज्ञान संस्थान BHU में जल्द ही एक सौ इकहत्तर नए डॉक्टरों को नियुक्ति होने जा रही है। इस पहल से मरीजों को इलाज में बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है, क्योंकि ओपीडी में डॉक्टरों की संख्या बढ़ जाएगी, जिससे मरीजों को त्वरित और बेहतर चिकित्सा सुविधा मिल सकेगी। नए डॉक्टरों की तैनाती सितंबर के पहले सप्ताह में शुरू होने वाली है और इससे न सिर्फ अस्पताल में इलाज की गुणवत्ता में सुधार होगा, बल्कि मरीजों को इंतजार के समय में भी कमी आएगी। एसएससी की सबसे बड़ी जीडी कांस्टेबल भर्ती का नोटिफिकेशन जारी। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से 27 अगस्त को एसएससी जीडी कांस्टेबल 2025 भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया। अधिसूचना एसएससी की आधिकारिक वेबसाइट ssc.gov.in पर जारी की जाएगी। पिछली बार जीडी कांस्टेबल के कुल छियालीस हजार छह सौ सत्रह पदों पर भर्तियां की गई थी। इस बार पदों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। फिलहाल आज की बुलेटिन में इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.